डियर स्टूडेंट्स, जूनियर क्लासेस की इस वीडियो सीरीज़ में हमने लास्ट फाइव लेक्चर्स वीडियो में एक चैप्टर को फिनिश किया है। अब इस वीडियो लेक्चर में हम नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे और ये चैप्टर होगा profit loss and discount. पहले मैं आपको इस वीडियो में कुछ रूल बताऊँगा तथा उसके बाद हम कुछ प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। प्यारे बच्चों, पहले हम प्रॉफिट के बारे में बात करते हैं। एक टर्म होती है सेलिंग प्राइस। सेलिंग प्राइस यानी वो प्राइस जिसमें कोई दुकानदार कोई सामान बेचता है या कोई आर्टिकल बेचता है, हम इसको एसपी से रिप्रेजेंट करते हैं। सेकंड टर्म होती है कॉस्टिंग प्राइस, यानी वो आइटम कितने में खरीदा गया है, इसको सीपी कहा जा सकता है। And if selling price is greater than costing price, यदि दुकानदार ने जो सामान बेचा है वो सेलिंग प्राइस जितने में वो सामान खरीदा है उससे ज़्यादा है, तो दुकानदार को प्रॉफिट होगा। यानी प्रॉफिट का फॉर्मूला हमारे पास क्या आ जाता है? Profit equal to selling price minus costing price. ये इस तरह से हम किसी भी न्यूमेरिकल में, किसी प्रॉब्लम में सेलिंग प्राइस को कैलकुलेट करेंगे। सेकंड, ये फर्स्ट टर्म थी प्रॉफिट हम कैसे कैलकुलेट करेंगे। सेकंड हम, हम लॉस कैसे कैलकुलेट करेंगे। यदि उस दुकानदार का सेलिंग प्राइस कॉस्टिंग प्राइस से कम है, यानी उसने जितने में सामान बेचा वो उसके खरीदने के अमाउंट से कम है, तो उसको लॉस होगा। यानी लॉस किसके इक्वल होना चाहिए? Selling price minus costing price again, लेकिन कब? जब सेलिंग प्राइस की वैल्यू कॉस्टिंग प्राइस से कम है तब वो हमें लॉस देगा। अब हम फर्स्ट प्रॉब्लम को हम सॉल्व करते हैं। फर्स्ट प्रॉब्लम हमने सामने लिखी है, a student bought ten notebooks for rupee forty and sold at four point seven five each notebook, find percentage of profit. इसका मीनिंग क्या है कि टेन नोटबुक को फोर्टी रुपी में परचेज किया गया है, तो कॉस्टिंग प्राइस एक नोटबुक का फोर्टी रुपये में हमने टेन नोटबुक को परचेज किया है, तो ये फोर रुपी की एक नोटबुक हो गई और उसने फोर पॉइंट सेवन फाइव की उसको सेल की है, तो सेलिंग प्राइस एसपी ये फोर पॉइंट सेवन फाइव है। रुपी के निशान को हम ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पर प्रॉफिट जैसा हमने ऊपर आपको बताया है, प्रॉफिट हो जाएगा Selling price minus costing price, क्योंकि हमने बताया था आपको कि यदि सेलिंग प्राइस कॉस्टिंग प्राइस से ग्रेटर होता है तो profit होगा। इसका मीनिंग ये है क्योंकि यहाँ सेलिंग प्राइस 4.75 है और कॉस्टिंग प्राइस 4 है, ये ग्रेटर है, इसका मीनिंग इसमें profit होगा। Selling price 4.75 minus costing price 4, तो उसको profit हुआ 0.75 रुपीज का या 75 पैसे का। अब इसमें निकालना है, कैलकुलेट करना है आपको percentage of profit. Percentage of profit हमें कैलकुलेट करना है। तो परसेंटेज ऑफ profit हमारा कितना हो जाएगा, परसेंटेज, परसेंटेज ऑफ profit, वही फार्मूला जो हमने ऊपर यूज किया है परसेंटेज ऑफ profit के लिए हमने ये फार्मूला यूज किया था, ये रहा profit, profit upon costing price upon hundred into hundred. तो profit ये यहाँ पर ये पॉइंट सेवन फाइव रुपी है, point seven five rupee upon costing ये रही four rupee, four into hundred, point seven five के हंड्रेड में मल्टीप्लाई होगी तो ये seventy five upon four, four को हम डिवाइड करते हैं, फोर वन जा फोर, थ्री, थ्री फाइव रिमेनिंग, four eight जा थर्टी टू, तो यहाँ पर three four eighteen three by four, ये इसकी percentage profit of, percentage of profit होगा। यदि ये स्टूडेंट चार रुपए की नोटबुक परचेज करके लाता है और, और चार रुपये पिछहत्तर पैसे की सेल करता है तो उसको eighty, eighteen three by four इतने परसेंटेज का profit होगा, या आप कह सकते हैं seventy five by four percentage का profit होगा। अब हम इसी तरीके की दूसरी प्रॉब्लम को सोल्व करेंगे। सेकंड प्रॉब्लम है a shopkeeper buys an article at four four three rupee. इसका मतलब उस शॉपकीपर ने फोर आर्टिकल तीन रुपए के परचेज किए, तो costing price of each article हो जाएगा थ्री अपॉन फोर, या आप कह सकते हैं point seven five rupees, and sells them, sells them three four rupee four, यानी सेलिंग प्राइस एस पी ये हो गया, उसने फोर रुपीज के तीन आर्टिकल लिए हैं तो वन पॉइंट थ्री थ्री ये उसका सेलिंग प्राइस हो गया। अब सेलिंग प्राइस क्योंकि कॉस्टिंग प्राइस से ज़्यादा है तो इसका मीनिंग यहाँ उसको profit हुआ है। Profit means selling price minus costing price. Selling price means 1.33 minus 0.75, या हम इसको सब्ट्रैक्ट करते हैं 13 minus five eight and twelve minus five twelve minus seven five point five eight, fifty eight पैसा का उसको profit हुआ है। परसेंटेज profit हमें इसमें कैलकुलेट करना है। परसेंटेज profit का फार्मूला हम ऊपर पढ़ चुके हैं, profit upon costing price into hundred. Profit हमने ऊपर निकाला है, ये 58 पैसा है, into hundred upon point seven five उसकी कॉस्टिंग प्राइस है, या हम लिख सकते हैं 58 अपॉन पॉइंट सेवन फाइव। इसको हम सोल्व करते हैं, ये हम पॉइंट हटाएंगे तो ऊपर 100 आ जाएगा क्योंकि ये पॉइंट दो के बाद था। तो ये हमारे पास है 5800 अपॉन सेवेंटी फाइव। हम इसको डिवाइड करते हैं तो ये हमारे पास seventy seven point three three इतने परसेंट इसका आंसर आता है। प्यारे बच्चों, इस वीडियो में मैंने profit और परसेंटेज profit के, अ, फार्मूला के साथ साथ दो प्रॉब्लम्स आपको दो सम्स को सोल्व कराया है। अगली वीडियो में हम इससे कुछ और ज़्यादा प्रॉब्लम्स को सोल्व करेंगे। Thank you.